28 अक्टूबर 2023 को साल का आखरी चंद्रे ग्रेन होने वाला है इसी दिन शरत पोडिमा भी है जिस पर चार शुब्योग बनने हैं सब्सक्राइब चंद्रे ग्रेन के बाद तिजोरी एका एक उपाई आपको माला माल बना सकता है अगर आप आर्थिक तंगी से जूज रहे हैं या फिर आप नहीं चाहते कि कभी आर्थिक तंगी साब का सामना हो तो आपकी ये उपाई करना अवश्य चाहिए नो ग्रों में चंद्रे ग्रे हमें मन की शांती घर में सुक समर्दी धंदेने वाला ग्रे होता है अगर आपका मन अशांत रहे या घर में कलेश मचे रहे तो लाग कोश्चों के बावजूद भी सफलता हासिल नहीं हो सकती बात करते हैं 28 सक्तुबर 23 को देरात 1 बच कर 6 मिनट से 2 बच कर 22 मिनट तक चंद्रे ग्रेहन रहेगा इस से 9 घंटे पहले से सूर तक लग जागा इस दुरान आपको ना तो किस तरह की कोई पूजा करनी है ना कोई उपाई करना है जोतिश चारे के नुसार आपको चंद्र ग्रेहन लगने वाला है इस ग्रेहन भारत में नजर आएगा ग्रेहन का समापन होने के बाद आप चांदी का यह उपाई करें एक प्यूर चांदी का टुकडा लेकर अपनी तिजोरी में रखने क्योंकि ऐसे नहीं इसे तिजोरी में स्थापित करने की भी विदी है जिस द चंद्रमा की चाया में रख दें अब ग्रेहन समाप्त होने के बाद जब आप अगले दिन उठें तो इसे दूद गंगजल वाले मिसंट से निकाल कर सीधा अपनी तिजोरी में रख दें ध्यान रहे इस दुरान किसी से बात ना करें और नहीं किसी की टोक पड़ने दें ब पर अगर सर्फ होते ही चड़े जाएंगे बने रहें शगाल के साथ बहुत बहुत धन्यवाद